नमस्कार साथियों, मैं प्रदीप राणा, गांव हुलाहेड़ी, जिला सोनीपत, हरियाणा से आज जो वीडियो लाया हूँ, इसमें तेल के एक घोल या ऑयल के एक मिक्सचर के बारे में आप लोगों को बताऊंगा, जिसको यूज़ करके किसान या कोई और साथी अपनी मशीनों को जंग लगने से बचा सकता है। तो इस घोल को बनाने के लिए जो हमें सबसे मेन चाहिए, एक गैस स्टोव चाहिए या आप हीटर का भी यूज़ कर सकते हैं, और एक बर्तन चाहिए जिसमें आपको ये घोल तैयार करना है। कोशिश करें कि बर्तन जो है वो स्टील का हो, जिससे कि आप उसको आसानी से बाद में साफ़ कर सकें। और इस घोल को तैयार करने के लिए आपको एक किलो Grease चाहिए। ये मैंने ऑलरेडी Grease इसमें डाल रखा है। दो लीटर आप लोगों को ऑयल चाहिए। आप कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं, जैसे ये दो लीटर ऑयल है, एक ये और एक ये। आप इंजन ऑयल का यूज़ कर सकते हैं। आपके घर में अगर सरसों का तेल या सनफ्लावर ऑयल, सूरजमुखी का तेल या कोई और भी ऑयल हो, हाइड्रोलिक ऑयल हो, ट्रांसमिशन ऑयल हो, आप किसी का भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और एक Diesel का चाहिए हमें। अगर आपके जो यूज़ है उसमें आपको लगे कि Diesel सूट करता है या इसको और पतला करना है तो आप उसके लिए Diesel का भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें सबसे पहले आपको जो है Grease को गर्म करना है, जैसे गैस को ऑन करके और Grease को आपको जो है गर्म करना है। Grease गर्म करने का पर्पस क्या है कि जो सॉलिड फॉर्म है Grease की उसको लिक्विड में कन्वर्ट करना, मतलब इसको तरल बना देना बिल्कुल, ताकि ये इजीली से मिक्स हो जाए ऑयल के अंदर। तो इसके लिए आपको जो है गैस को ऑन करना है, गैस स्टोव को, और ये धीरे धीरे जो है गर्म होके बिल्कुल लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगा। जैसे आप देखोगे कि ये स्टार्ट हो गया। इसको प्लीज़ ध्यान से करिए, इस चीज़ में आपको विशेष ध्यान रखना है क्योंकि तेल जो है बहुत जल्दी गर्म होता है और लेट ठंडा होता है और इससे आग भी लग सकती है। तो प्लीज़ इसको जो है ध्यान से करिए, ऐसे इन्वायरमेंट में करिए जहाँ पे जो है आग लगने का ख़तरा ना हो। तो इसको जब तक ये गर्म होता है, Grease के बारे में मैं आपको बताता हूँ कि हमने जो Grease यूज़ किया है वो चेसिस Grease यूज़ किया है, जिस जो कि कैल्शियम बेस्ड Grease होता है, कैल्शियम Grease भी कह देते हैं इसको। हमने जो है ये पेंसोल कंपनी का Grease यूज़ किया है। अगर आप यहाँ देखेंगे तो ये पेंसोल का चेसिस Grease है। मैं खोल के भी दिखा देता हूँ आप लोगों को। इस Grease की खासियत क्या होती है कैल्शियम Grease की, जिसको हम चेसिस Grease भी बोल देते हैं, कि इसके अंदर जो वाटर रिपेलेंट क्षमता जो होती है वो सबसे ज़्यादा होती है। कहने का मतलब ये है कि इस पे पानी का असर सबसे कम होता है। अगर पानी लगातार गिरता रहे, चाहे बारिश का है, चाहे कोई स्प्लैश वाटर है, चाहे कोई भी है, उसका इस पर बहुत कम असर होता है। तो इसलिए हमने कैल्शियम Grease यूज़ किया। दूसरा ये क्या होता है, ये सस्ता भी होता है। Grease यूज़ करने का इस मिक्सचर के अंदर जो मेन पर्पज़ है वो है Grease जो होता है वो तेल का जो हम यूज़ करेंगे इसमें, या Grease के अंदर भी ऑयल होता है, उस ऑयल को बहने नहीं देता। Grease का जो मेन मकसद है वो क्या है कि जो ऑयल हम स्प्रे करेंगे वो बहेगा नहीं। अगर आप किसी ऑयल को या Diesel को वैसे स्प्रे करते हैं तो वो पतला होता है, बहुत तरल होता है, तो वो बह जाता है इसीलिए। तो जैसे बारिश गिरती है, तेज़ बारिश होती है या काफ़ी लंबे टाइम तक जब रखा रहता है मशीन वगैरह, तो पतला होने की वजह से इंजन ऑयल या Diesel जल्दी बह जाता है, ठीक है। तो इसलिए जो Grease है उसका हम यूज़ करते हैं। इसकी जो लाइफ है वो ज़्यादा है, जिस पे हम इसको लगाएंगे तो ये काफ़ी लंबे टाइम तक टिका रहता है उस चीज़ पे, और अपने साथ जो ऑयल और Diesel है उसको भी टिका के रखता है। तो एक थिक लेयर बन जाती है बेसिकली लोहे के ऊपर, और वो लेयर जो होती है वो क्या करती है कि ऑक्सीडेशन प्रोसेस को स्टार्ट नहीं होने देती। कहने का मतलब उस पर जो पानी है और जो ऑक्सीजन है उसका असर नहीं होता लोहे के ऊपर, तो उस पर जंग नहीं लगता। और ये लगाने में बहुत आसान है पेंट के मुकाबले, उसके ऊपर मैंने अलग से वीडियो बना रखी है। तो इसलिए जो है हमने ये जो Formula है हमने यूज़ किया और बहुत ही बेस्ट रिज़ल्ट लगा हमें इसका, इसलिए इसकी जानकारी जो है मैं आप लोगों के साथ साझा कर रहा हूँ। तो इसको आप गर्म करती रहिए, बीच बीच में थोड़ा बहुत हिलाते रहिए ताकि जो Grease है वो जल्दी से लिक्विड में कन्वर्ट हो जाए। जब ये पिघल जाएगा पूरे अच्छी तरह से तो गैस को उस टाइम पे बंद कर दीजिए। तो अब जो है ये बिल्कुल जो Grease है हमारा लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट हो गया है, बिल्कुल पिघल चुका है। तो अब हम इसमें Diesel को या सॉरी इंजन ऑयल को मिक्स करेंगे। ये आपको दो Litre लेना है जो इंजन ऑयल है, या कोई और भी ऑयल अगर आप लेंगे तो इसको जो है दो Litre लेना है आपको। एक Litre वो था और एक Litre ये है। ये तेल का काम है, ऑयल का काम है, प्लीज़ ध्यान से करिए। ये आप देखिए मैंने गैस को, गैस स्टोव को बंद कर दिया है इस टाइम पे, क्योंकि जो Grease है वो ऑलरेडी पिघल चुका है। अब हमें गैस की या जो हीट है उसकी ज़रूरत नहीं है अब। तो अब इसको आप लोगों को जो है अच्छे से मिक्स करना है इस चीज़ को। जैसे आप इसको मिक्स करेंगे तो जैसे जैसे ये ठंडा होता जाएगा, ये जो है बिल्कुल एक तरह से गाढ़ा होता जाएगा, हल्का सा जो इसकी रबड़ी है वो बनती जाएगी।
तो जितना आप इसको गाढ़ा यूज़ करेंगे उतनी इसकी लाइफ ज़्यादा होगी। देखिए ये इस तरह से आपको घोलते रहना है इसको, ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए। और जब ये ठंडा हो तब आप इसको यूज़ करना है अपनी मशीन पे। तो इसको आप घोलते रहिए, ये अच्छे से बहुत अच्छा मिक्सचर बन जाएगा धीरे धीरे। Grease और ऑयल को आपको अच्छे से मिक्स करना है और अच्छे से मिक्स होने के बाद जब ऑयल ठंडा हो जाएगा तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर Grease और ऑयल मिक्स करते वक्त आपको कोई इशू आ रहा है, ये दोनों अच्छे से मिक्स नहीं हो रहे, तो आप इसको और गर्म कर दीजिए, थोड़ा और हीट कर दीजिए। जब ये दोनों आपस में मिक्स हो जाएं बिल्कुल अच्छे से, जैसे अब आपको ये दिख रहा है ये बहुत अच्छे से मिक्स हो चुके हैं, उस टाइम पे आप जो हीट दे रहे हैं इसको, जो गर्म कर रहे हैं, उसको बंद कर दीजिए, ठीक है। और फिर इसको ठंडा होने के बाद यूज़ कर सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि इसमें Diesel कब यूज़ करना है। Diesel आप जो है अपनी यूज़ के हिसाब से इसमें मिक्स कर सकते हैं। जैसे ये घोल तैयार करने के बाद मैं Diesel अपनी नीड के हिसाब से यूज़ करता हूँ। अगर जो जंग ज़्यादा लगा हुआ है मशीन के ऊपर तो मैं थोड़ा ज़्यादा Diesel यूज़ करता हूँ ताकि अंदर तक Diesel सीप इन हो जाए, मतलब अंदर तक समा जाए Diesel, क्योंकि Diesel की जो फैलने की कैपेबिलिटी होती है वो ज़्यादा होती है, ठीक है। तो आप अपनी नीड के हिसाब से Diesel यूज़ कर सकते हैं। अगर आप इसको एज़ it is use करना चाहें तो बहुत ही बेस्ट है, आप इसको एज़ it is भी यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपको Diesel मिक्स करना है तो आप इसमें थोड़ा Diesel मिक्स कर सकते हैं लगाते वक्त। जब आपको यूज़ करना है तो आप उसमें पर लीटर जो है hundred M L, one fifty M L या टू हंड्रेड एम एल आप इसमें Diesel यूज़ कर सकते हैं। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि जो हमने इसको कल लगाया था, ये देखिए, जैसे मैंने आपको बताया था कि जो Grease जो होता है वो एक लेयर बना देता है, जिससे कि जो ऑयल जो हमने यूज़ किया है वो बहता नहीं है। जैसे आप यहाँ पे देखोगे ये पूरे का पूरा एक जो है इसने लेयर बना रखी है, जहाँ पे ज़्यादा लग गया वहाँ पे आपको Grease बिल्कुल नज़र आएगा, ठीक। जिस भी एरिया पे आप देखोगे तो पूरे का पूरा जो है एक लेयर बनी हुई है। अगर आप इसको देखोगे, मैं टच करूँ तो ये एक बहुत ही गाढ़ी लेयर है, जो कि अगर ये ऑयल होता तो ये नीचे बिल्कुल इस तरह से जाता और नीचे टपक जाता ज़मीन के ऊपर। अब देखिए कहीं पे भी कुछ नहीं टपका है, तो इसलिए जो सॉल्यूशन है ये बेस्ट है। अगर मशीनों को आपको लंबे समय तक स्टोर रखना है तो ये बेस्ट सॉल्यूशन है। इसको जितना गाढ़ा आप लगा सकते हैं तो उतना बेस्ट रिजल्ट मिलेगा, ये उतनी देर तक चिपका रहेगा, सिंपल है। अब जैसे जैसे इस पर धूल मिट्टी जमेगी तो ये और भी जो है हार्ड होता चला जाएगा, थोड़ा ऊपर जो है इसके धूल मिट्टी जम जैसे जैसे जमेगी तो ये और हार्ड होता हुआ, ऊपर की जो लेयर है वो और हार्ड होती हुई चली जाएगी। ठीक, तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, आपको इस वीडियो में कुछ इन्फॉर्मेशन मिली जिसको आप यूज़ करके अपनी मशीनों का जो लाइफ है, मशीनों की जो लाइफ है वो आप बढ़ा सकते हैं, तो प्लीज़ लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।